Hello students, welcome on this channel. Students, आप लोग देख रहे हैं बीए सोशल 2017 का बीएचयू एंट्रेंस एग्ज़ाम में पूछे गए क्वेश्चन पेपर को आप लोग देख रहे हैं। इस क्वेश्चन पेपर को हम लोग सॉल्व करेंगे। ओके, इसका तीन पार्ट अपलोड किया जा चुका है। ये इस वीडियो का चौथा पार्ट है क्वेश्चन पेपर का। तो जो लोग भी पिछले वीडियो को क्वेश्चन पेपर्स को देखना चाहते हैं वो पिछले वीडियो को देख सक सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी देख सकते हैं या फिर आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं, बिना टाइम वेस्ट किए हुए क्वेश्चंस को आगे सॉल्व करते हैं। देखिए 90 नंबर क्वेश्चन है, which of the following is a major mine of manganese. Okay, निम्नलिखित में से कौन मैग्नीज की सबसे बड़ी खदान है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, बालाघाट। ये मैग्नीज की सबसे बड़ी खदान है। नेक्स्ट है जम्मू जाजमऊ, सॉरी जाजमऊ में कौन उद्योग प्रसिद्ध है? तो जाजमऊ में चमड़ा का उद्योग प्रसिद्ध है। अगला है when was the union budget for 2017-18 presented in Lok Sabha? तो राइट आंसर होगा इसका फर्स्ट फरवरी 2017। 2017-18 के लिए संघीय बजट लोकसभा में किस तारीख को पेश किया गया? तो ये एक फरवरी 2017 को ये बजट पेश किया गया है। अगला है 93 नंबर क्वेश्चन कि ये इसमें कुछ नाम दिए गए हैं, इनमें पूछा गया है इन चारों में से इनमें से कौन रिजर्व बैंक के गवर्नर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें हमको ये बताना है, ये ऑप्शन है इन इसमें से मैं बताना है कि कौन-कौन इसमें से आरबीआई के गवर्नर रहे हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा स्टूडेंट्स, ए बी डी। देखिए रघुराम राजन, उर्जित पटेल और why we Reddy, ये तीनों आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं। अगला है भारत रत्न से नवाजी जाने वाली प्रथम भारतीय नारी है, ऑप्शन टू हो जाएगा इसका इंदिरा गांधी। ठीक है, इंदिरा गांधी जो है ये भारत रत्न से नवाजी जाने वाली प्रथम भारतीय नारी हैं, इसको याद रखिएगा। प्रथम भारतीय नारी जिन्हें भारत रत्न से नवाजा गया इंदिरा गांधी, श्रीमती इंदिरा गांधी। नेक्स्ट है दिल्ली में लाल किले का निर्माण किसने कराया था? तो ये शाहजहां ने करवाया था लाल किले का निर्माण। अगला, इनमें से कौन सा केवल एक ऐतिहासिक भवन है जो नंगी आंखों से चांद से भी देखा जा सकता है? तो इसका सही आंसर है four, the great wall of China, चीन की बड़ी दीवार। ये जो है एक ऐतिहासिक, केवल एक ऐतिहासिक भवन है जो कि नंगी आंखों से चांद से भी देखा जा सकता है। ओके, ठीक है, the great wall of China, इसको हम लोग अप, अपनी आंखों से देख सकते हैं चांद चांद से भी, ठीक है, इतनी बड़ी ये दीवार है। अगला है, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, देखिए स्टूडेंट्स, यदि काउ का कोड 358 है, वर्ड का कोड 8571 है तथा रॉ का कोड है 1708, ड्रॉ है, सॉरी ये रॉ नहीं ड्रॉ है, ये D R A W, draw का कोड है 1708, तो काउ कॉवर्ड का कोड क्या होगा? इसको ये अल्फ़ाबेटिकली सबसे पहले जितने भी अल्फ़ाबेट हैं इसको सीरीज़ वाइज में अरेंज कर कर हम वही आ, ये इसका पूरा कोडिंग देखते हैं, ये जिस तरीके से कोड किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, सॉल्व करने पर आएगा ऑप्शन नंबर टू आएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा students option number two, three five eight zero seven one, three five eight zero seven one, ये हो जाएगा कावर्ड का कोड, इसको जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोहन प्रतिदिन 515 मीटर दौड़ता है, कितने दिन में वह आठ दशमलव चौबीस किलोमीटर दौड़ेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सॉल्व करने पर sixteen, one six, option two, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति ने एक महिला से कहा आपकी माँ के पति की बहन मेरी बुआ है, उस महिला का उस आदमी से क्या संबंध है? ये देखिए ये रिलेशन रिलेट करने वाला है, वन पर्सन टू अनदर उसका रिलेट करने का है, तो रिलेशन इसमें बताना है। ये जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका हो जाएगा सही आंसर 99 का हो जाएगा ऑप्शन थर्ड हो जाएगा इसका राइट आंसर सिस्टर, ये बहन, ये इसका सही आंसर है। अगला है किसी पहाड़ी की चोटी से, ये देखिए डायरेक्शन वाला क्वेश्चन आ गया, ये भी रीजनिंग का ही है। किसी पहाड़ी की चोटी से पूर्व की दिशा में स्थित दो क्रमागत किलोमीटर के पत्थरों का अवनयन कोण क्रमशः 30 डिग्री तथा 45 डिग्री है। यदि अंडर रूट तीन is equal to एक दशमलव सात सौ चौंतीस तो पहाड़ी के चोटी का ऊंचाई क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर एक दशमलव तीन सात किलोमीटर, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 वर्ग सेंटीमीटर है तो इस गोले का आयतन क्या होगा? पाई का यह मान दिया गया है बाईस बटे सात होता है। इसको सॉल्व करने पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू हो जाएगा इसका सही answer one four three seven point thirty three centimetre cube.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अर्धगोलीय सेंटी किसी अर्धगोलीय सेल का बाहरी तथा आंतरिक व्यास जो है क्रमशः 18 सेंटीमीटर तथा 16 सेंटीमीटर है। इस सेल का कुल क्षेत्रफल जो रंगाई हेतु प्रयुक्त होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा five six two point five seven centimetre, five six two point five seven centimetre ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि छह संख्याओं का औसत मान 20 है, यदि एक संख्या निकाल दी जाए तो उनका माध्य 22 हो जाता है, निकाली गई संख्या का मान क्या होगा इन चारों ऑप्शन में से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड टेन। नेक्स्ट ये सिंप्लीफिकेशन है, इसको सिंप्लीफाइड करेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड हो जाएगा सही answer, minus under root six, ये इसका सही आंसर है one four one zero four question का। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग 108 है तथा एक संख्या दूसरी संख्या की 35 परसेंट है, यह बड़ी संख्या का मान है, बड़ी संख्या का मान इसमें से होगा 80 सॉल्व करने पर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो इसका सही होगा ऑप्शन थर्ड, मैडम कामा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, नहीं ये यहाँ पे रॉन्ग होगा होगा यानी पूछा गया कि कौन सा सही नहीं है तो ऑप्शन थर्ड ये सही नहीं है। अगला, निम्नलिखित में कौन विश्व का नवीनतम राष्ट्र है? तो साउथ सूडान, दक्षिण सूडान जो है ये ऑप्शन फोर, ये जो है विश्व का नवीनतम राष्ट्र है, न्यूएस्ट नेशन है वर्ल्ड का। लास्ट क्वेश्चन है देखिए इस वीडियो का कि आईएसआई का पूरा नाम क्या है? तो आईएसआई का पूरा नाम हो जाएगा inter service intelligence, inter service intelligence ये है फुल फॉर्म ऑफ आईएसआई। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे रोकते हैं, इसके आगे क्वेश्चंस को हम लोग अगले पार्ट में देखेंगे। और आप लोग प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट्स तक ये वीडियो पहुंच सके और सभी लोग अपने एग्जाम्स की तैयारी के लिए इसका हेल्प ले सके। Thank you for watching this video, keep watching.